नमस्कार, आप सभी लोगों को न्यू यर की बहुत बहुत बदाया। कई लोग मुझसे पुछते हैं कि नी रेप्लेस्मेंट के बाद कोई लॉंग टर्म प्रिकॉशन्स हमें लेने की ज़रूरत है या नहीं। सो दो प्रिकॉशन्स बहुत जरूरी हैं। नमबर वन हमें अपनी बोन देंसिती का चिक अप रेगुलर्ली करते रहना है। तो अजि और 2-3 yrs कीफ चmachen अगर कोग दिनसिती कोग ड्रा द आप हो सकता है। हमारे इम्प्लांट का फिट मुज मुन हो सकता है। तो हम अगर प्रोड़र्ली हमारे बोन दींसिती चक करते रहेंगे तो और अगर उसमें कम आती है तो we can increase, we can take steps to increase our bone density ऐसे medicines available हैं, regular exercises से हम bone density बढ़ा सकते हैं Second, long term precautions कि हमें कभी भी अगर fever आए So don't ignore any fever, भले वो throat infection हो, urine infection हो कभी भी fever आए तो local doctor से संपर्क करिये या हम से संपर्क करिये So that ये fever का सही evaluation, अगर ये bacterial infection है तो bacterial infection ये fungal infection नीज हमारे implant में नीज में भी spread हो सकता है So it is important to evaluate any fever that comes after a knee replacement So ये दो precautions अगर हम लेंगे तो हमारी long term recovery भी अच्छी रहती है अधिक जानकारी के लिए हमें संपर्क करे, thank you so much and wish you all a very happy new year So